RK studios के बाद कपूर फैमिली ने अपनी एक और प्रॉपर्टी जो है वो बेच डाली है दोस्तों। चलिए बात करते हैं, स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं Aditi शर्मा। तो कपूर फैमिली लगातार सुर्खियां बटोरती है, अलग-अलग रीजंस रहते हैं और कहीं ना कहीं इन्होंने कुछ अपनी ऐसी पुश्तैनी प्रॉपर्टीज सेल की हैं जिसकी वजह से इन्होंने ज्यादा सुर्खियां भी बटोरी हैं और लोगों के कुछ मिले जुले कमेंट्स भी उस पर देखने को मिले हैं दोस्तों। बात करें तो RK Studio बिका था 2019 में और goodrej ने इसे खरीदा था। उसके बाद इस पर किसी फैक्ट्री का निर्माण किया गया है। उसके बाद दोस्तों अब कपूर बंगलो जो चेंबूर में स्थित था उस बंगलो को भी बेचा जा चुका है, वो भी सेल कर दिया गया है। ये बंगलो जो है इसमें rajeev kapoor रहते थे जिनकी पिछले साल ही डेथ हुई है। बात करें तो goodrej ने ही ये बंगलो भी खरीदा है और यहाँ पर वो एक रेजिडेंशियल सोसाइटी का निर्माण करने वाले हैं जो काफी लग्जूरियस रहेगी। अब बात करें तो ये बंगलो रणधीर, राजीव और rishi kapoor के नाम था और तीनों ने मिलकर ये बेच डाला है दोस्तों। आ, देखा जाए तो ये बंगलो काफी ज्यादा फेमस था क्योंकि ये वो बंगलो था जहां पर जो हमारे raj kapoor साहब थे वो अपनी पूरी फैमिली के साथ रहते थे। अब बात करें तो लोगों का ये कहना है कि वो एक यादें थी, उन्हें एक म्यूजियम में तब्दील किया जाना चाहिए था, आ, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। कपूर फैमिली ने वो प्रॉपर्टीज जो है बेच डाली है। आप सभी को क्या है कहना दोस्तों, कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।